असलाम अलेकूम सुभा-सुभा का टाइम है, खूब बारिष हो रही है, सारी दाथ भी बारिष होती रही है और अब भी देखें आसमान वो बादनों से भरा पड़ा है और बहुत तेज बारिश हुई है वो देखें लोगों के किस तरह से पढ़ना ले जो है वो चल रहे है फुल हवी रेन हुई है और बहुत ज़्यदा शबीद बारिशों का सिलसला जो है मुल्ख में शीग हो रहा है और अल्ही झाला से दुआ है कि अल्ही आला इन वारिशों को इतना शदीद मा करे कि सेलाक का रहतरा भी हो जाता तो यह देखे रात से बारिश हो रहे हैं और वहां पर देखे कितना ज़्यादा पानी छधयों से आ रहा और फूरी गली पानी से बहर चुकी है तो ऐल्ह गला हम का वहन करे और बारशों का सिल्षला इकना शदीद ना करे कि हमारा हर तरफ कल्स तबाही हो जाती ही, हो ना हो तो बारिश बहुत ज़्यादा है, यहां पर भी देखें कि पिना ज़्यादा बादल आए हुए हैं और हर करफ मुल्क में बारिशों का सिल्सला शुरू हो चुक्छा है और बलकि यहां यह कहना चाहिए कि मौन सोंसु है वो शुरू हो चुक्छा है बरसाथ की आमद शुरू हो भी है, इसमें बहुत ज़्यादा हित्याद करें हम लोग चलते-चलते यह जो रास्ते में बिजली के खंबे होते हैं इन से भी बचें, इनको भी हाथ लगाए बगयार दुझे रहे हैं क्योंकि इनमें भी क्रंट आ जाता है और मोटर वगारा जो है, इसको भी एक याप से बन ज़ए है क्योंकि इन बरसाथ की मौसमों में क्रंट का खत्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और लोगों के कमना ले जाएं, वो काफी दहर है और इसका मतलब यह एक शबीद बारिश ही है राग से बारिश हो रही है और बजली भी मौर्टल है क्योंकि हमारे मिल्क में यही होता है क्यों बारिश शुदू होती है तो बजली गाइब हो जाती है तो अल्ला पाक रहम करें और हम सब पर अपनी रहमत अपनी शक्तित रखें और फिर मिल्मी कुछी नहीं अज़गार सी वीजियों के साथ तक तक चेलिए अल्ला हाफेश